ओ थोड़ा आराम से आओ, इतनी भाग भाग के मत आओ, थक जाओगे, थक जाओगे, आराम से। देखो देखो, यस हेलो स्टूडेंट्स, तो you are looking at the energy level of our mascot of Step Up Academy. इतनी एनर्जी से वो आ रहे हैं और वो चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी उनको आज का टॉपिक पढ़ाया जाए। और इसी एनर्जी के साथ I request all of you to join the class और ज़्यादा से ज़्यादा इसको पढ़िए और जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए हमारी वीडियोस के बारे में या फिर कुछ क्वेरीज के बारे में। So with these energetic words, let's immediately begin with today's topic, that is have. तो हैव क्या होता है आज हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ हैव का मतलब क्या होता है। तो हैव का मतलब होता है होना, कोई ऐसी चीज़ चाहे वो टैंजिबल हो या फिर वो इनटैंजिबल हो। अब टैंजिबल का मतलब क्या होता है, ये हैव दोनों सेंस में यूज होता है। एक होता है टैंजिबल बताने के लिए, एक होता है इनटैंजिबल बताने के लिए। टैंजिबल, इनटैंजिबल। टैंजिबल जिसको देखा या छुआ जा सकता है, जैसे कि स्टाइलिश देख सकते हैं, छू सकते हैं, जिस चीज, जिस चीज़ का फिजिकल फॉर्म है, जिस चीज़ की फिजिकल एग्जिस्टेंस होती है। इनटैंजिबल जिनको देखा या छुआ नहीं जा सकता, जैसे भूत, आत्मा, no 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 no, जिन चीज़ों को देखा या छुआ नहीं जा सकता वो हमारे पास है नहीं, नहीं मेरे पास ऐसी कोई चीज़ नहीं। फीलिंग्स मेरे पास है, इमोशन सबके पास होती है, तो वो फीलिंग्स, इमोशंस जिनको देखा छुआ नहीं जा सकता, इनटैंजिबल चीज़ों को भी बताने के लिए हम क्या वर्ड यूज़ करते हैं, हैव। तो हैव काफ़ी कॉमनली यूज्ड होने वाला वर्ड है जो बहुत सारी सेंस में बहुत सारी चीज़ों के साथ यूज़ किया जाता है। तो हम आज इस वीडियो में कैटेगराइज करेंगे हैव को कि कहाँ कहाँ किसके सेंस में यूज किया जाता है। वीडियो को प्रोसीड करने से पहले एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि हैव जो यूज़ होता है वो प्रेजेंट सेंस में यूज़ होता है। अगर मैं इसका कुछ फॉर्म चेंज कर दूंगी, मैं अगर हैव को हैड कर दूंगी या हैव की जगह will have, may have, can have, could have, shall have, should have, कुछ भी चेंज कर दूंगी तो वो वो मीनिंग कन्वे नहीं करेगा जो एग्जैक्ट हैव करता है, कि because have exactly simple present में यूज किए जाने वाला वर्ड है और जब हमारे पास कोई चीज़ होती है वो बताने के लिए हम यूज़ करते हैं प्रेजेंट टाइम में। और अगर मुझे पास्ट में बताना तो मुझे हैव की जगह हैड करना पड़ेगा, फ्यूचर में बताना तो मुझे will, will have use करना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी बतानी है तो मे हैव, और ऐसे अलग-अलग सेंस में अलग-अलग यूजेज के साथ किया जाता है ये यूज हैव। नाउ Let's immediately understand with the basic uses of have. अब हम हमेशा बोलते हैं ना, I have this, I have that, I have lot of problems, I have lot of tension, I have headache, I have a mobile, I have a marker, I have this, I have that. हमारे पास प्लेथोरा ऑफ चीज़ें होती हैं, तो वो सब बताने के लिए हम हैव का यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहले have is use to refer to things that are owned, such as things that we own और that which belong to us. वो चीज़ें जिनको हम ओन करते हैं, जिन चीज़ों के हम मालिक होते हैं और जो चीज़ें हमें बिलोंग करती हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये स्टाइलिश मेरा है, ये मुझे बिलोंग करता है, I own this, so I have a stylus. अब मेरे पास, अ, एक आइडिया है, so I have an idea. Idea दिख रहा है क्या? दिखाओ ना कहाँ है, मैं छू के तो देखो उस आइडिया को। सो वी कैन नॉट सी और टच, तो ये क्या हो गया? इनटैंजिबल। तो इनटैंजिबल के लिए भी हमने हैव यूज करा, टैंजिबल के लिए भी हमने क्या यूज करा? हैव यूज करा। और पढ़ते हैं कहाँ कहाँ पे यूज होता है। सबसे पहला, have is use to refer to things that are owned, जिसका हमें मालिकाना हक होता है, स्वामित्व अधिकार होता है, ओनरशिप होती है, वो हमें बिलोंग करती है, वहां पे हम यूज करते हैं have. Example, I have, <coughs> sorry, <coughs> I have a pen, I have a car. अब एक चीज और नोट करिए, अगर मेरे पास एक चीज है क्या तभी यूज करूंगी मैं हैव, और सेंस में नहीं यूज किया जाता? हाँ बिल्कुल यूज कर सकते हो, अगर आपके पास बहुत सारी चीजें हैं तो भी यूज कर सकते हो। I have many pens, I have many cars, तो ये बताने की भी जरूरी नहीं है सिंगुलर हो, और इसकी जगह अगर प्लूरल होगा, अगर मैं यहाँ पे ऐसा कर दूं, I have many pens, I have many cars, तो दोनों सेंस में ये यूज किया जाता है, सिंगुलर बताने के लिए भी और, अ, प्लूरल बताने के लिए भी। बट याद क्या रखना है कि कोई चीज़ हमें बिलोंग करती है, कोई ओनरशिप बताने के लिए, पोजेशन बताने के लिए। Next, have is also use to express relationship. I have two brothers, we are four siblings. तो ये क्या है? I have this, I have that, I have two brothers. तो रिलेशनशिप बताने के लिए क्या यूज किया जाता है? हैव का यूज किया जाता है। पहला यूज यहाँ पे हमने क्या देखा? ओनरशिप बताने के लिए। दूसरा यहाँ पे क्या देखा? रिलेशनशिप बताने के लिए। I have five paternal aunts, I have three maternal uncles. So I have two brothers, I have a sister, I have one younger sister. तो ये सब रिलेशनशिप्स बताने के लिए क्या यूज करते हैं हम? हैव का यूज करते हैं। यहाँ पे दो चीजें क्लियर हो गई। पहला ओनरशिप बताने के लिए, ओनरशिप चाहे सिंगुलर की बताई जाए या फिर ओनरशिप प्लूरल के साथ बताई जाए। दूसरा कहाँ पे यूज़ कर, रिलेशनशिप बताने के लिए, हमारे पास कितने भाई बहन हैं, हमारे कितने अंकल्स हैं, कितनी आंट्स हैं, क्या क्या चीज़ें हैं, वो सब बताने के लिए हमने क्या यूज़ करा, हैव का यूज़ करा। लेट्स इमीडिएटली यूज फर्दर और कहाँ कहाँ पे हैव का यूज़ किया जाता है। Third, have is used to express the ability, that is quality और स्किल। आपके पास कोई स्किल है? मेरे पास है। I have teaching skills, I have language skills. तो किसी चीज़ को करने की कला, स्विमिंग स्किल्स, किसके पास, कितने लोगों के पास है swimming skills? I highly appreciate it because that's not my cup of tea. So I have is used to express the ability or the quality or the skill. जैसे कि I have a lot of knowledge, मेरे पास बहुत सारी जानकारी, बहुत सारा ज्ञान है, ये मेरी क्वालिटी है, ये मेरी खूबी है। किसी की कोई क्वालिटी, किसी का कोई स्किल या किसी चीज़ को करने की क्षमता, ये सारी चीज़ें कहाँ से बताई जाती हैं? इस वर्ड हैव से। So I have a lot of knowledge, I have teaching skills. <coughs> मेरे पास पढ़ाने की कला है। Now next we can also tell about our body by have. हम बॉडी पार्ट्स बताने के लिए भी हैव यूज करते हैं। I have, I don't have long hairs, मेरे लंबे बाल नहीं हैं। I have, uh, I, I don't have exactly beautiful eyes, but ठीक है, I have, uh, beautiful eyes. तो कोई भी बॉडी पार्ट डिफाइन करने के लिए, बताने के लिए हम क्या यूज करते हैं? हैव का यूज करते हैं। So I have two hands, I have black hair. कोई भी चीज जो बॉडी पार्ट्स में आती है, हमारे, अ, फिजिकल डिस्क्रिप्शन में आती है, वो हम कौन से वर्ड से बताते हैं? बाय यूजिंग वर्ड हैव। तो इस स्लाइड में हमें क्या दो चीजें और पता चली हैव से जो हम बता सकते हैं। एक होता है एबिलिटी टू डू समथिंग, किसी कार्य को करने की क्षमता अगर हमें बतानी है तो हम हैव वर्ड यूज करेंगे। या फिर अपनी कोई क्वालिटी कैरेक्टरिस्टिक बताना, अपनी कोई खूबी बतानी है तो भी हम हैव से बताएंगे। अपने कोई स्किल, कला बतानी है तो भी हम हैव से बताएंगे। नेक्स्ट हमने देखा हम बॉडी पार्ट्स बताने के लिए, फिजिकल फीचर्स बताने के लिए, आई हैव शार्प नोज, तो फिजिकल फीचर्स बताने के लिए, बॉडी पार्ट्स बताने के लिए हम क्या यूज करते हैं? हैव का यूज करते हैं। Here we go with the next one. So next use होता है हैव का डिजीज बताने के लिए, प्रॉब्लम बताने के लिए, एलिमेंट्स बताने के लिए, इलनेस बताने के लिए। कोई बीमारी हो अगर आपको तो आप उसको बता सकते हो यूजिंग द वर्ड हैव। हम उसकी ओनरशिप नहीं होती हमारे पास, but we possess that thing, वो चीज़ पर्टिकुलर टाइम के लिए हमारे साथ ऐसी होती है। सो आई हैव फीवर, मुझे बुखार है। आई हैव हेडेक, अब हेडेक वर्ड से मुझे याद आया जो मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे इसके बारे में पूछ चुके हैं। The word is A C H E, जिसका हिंदी का जो उच्चारण होता है एक दो तीन चार वाला, वो जो हिंदी में हम जो एक बोलते हैं ना, वो exactly A C H E को बोला जाता है, जिसका मतलब होता है पेन या दर्द बताने के लिए। For example I have a headache, मेरे सिर में दर्द है तो हेडेक, पेट में दर्द है तो स्टमक एक, दांत में दर्द है तो टूथ एक, राइट। सो कोई भी पेन, कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी एलमेंट या इलनेस बताने के लिए हम क्या यूज करते हैं, हैव का यूज करते हैं। नेक्स्ट हैव का यूज किया जाता है फीलिंग्स बताने के लिए, इमोशंस बताने के लिए। आज मैं बहुत खुश हूँ, आज तो मेरा बहुत अच्छा मूड है, so I have a good mood today, ये बताने के लिए हमने क्या यूज करा, हैव का यूज करा। नेक्स्ट हैव यूज होता है कॉन्फिडेंस बताने के लिए। For example I have confidence, I have the courage to do this thing, I have the strong will power to do this thing. तो विल पावर, कॉन्फिडेंस, करेज, ये सब चीजें क्या होती हैं, सारी चीजें कॉन्फिडेंस में आती है और कहीं ना कहीं ये चीजें इनटैंजिबल कैटेगरी में आती है, जिनको देखा या छुआ नहीं जा सकता, जिनको फील किया जाता है। तो फीलिंग्स की कैटेगरी में या नॉन इनटैंजिबल की कैटेगरी में हमारे ये वर्ड्स आते हैं, जो हम कहाँ से बताते हैं, using word have. Here we go with the next one. और कहाँ क्या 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 बताया जाता है using word have. So have से हम आइडिया बता सकते हैं। I have an idea. I have many innovative ideas regarding the same. I have a creative idea for it. तो कोई भी आइडिया बताने के लिए हम हैव का यूज करते हैं। और कुछ रिसीव करा है हमने तो वो रिसीविंग बताने के लिए, बिकॉज हमने कोई चीज़ रिसीव कर ली, प्राप्त कर ली, अब हम उस चीज़ को पॉजेस करते हैं तो वो भी हैव से बता सकते हैं, which is logically very clear. I have a mobile, I have, अब एग्जैक्टली अगर देखें तो ये तो I have received a mobile, मैंने किसी से मोबाइल रिसीव करा, बट कोई चीज़ अगर हमने किसी से प्राप्त करी है, वो चीज़ अब हमारी है, तो हम क्या बोलेंगे, आई हैव अ मोबाइल। तो these are various things where we use have. तो जल्दी से रिकॉल करते हैं हमने कहाँ कहाँ पे देखा हैव का यूज होता है। तो सबसे पहले जो मेजर यूज है हैव का वो क्या होता है, ओनरशिप बताने के लिए। Ownership something that we possess और वो चीज फिजिकली एग्जिस्ट करती है, उसका एक स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट यूज होता है हैव का, हमने कहाँ पढ़ा था, इनटैंजिबल चीजें बताने के लिए, जैसे फीलिंग्स हो गए, इमोशंस हो गए, आइडियाज हो गए, कॉन्फिडेंस हो गए, ये सारी चीज जिनको देखा या छुआ नहीं जा सकता। और कहाँ पे यूज होता है हैव का यूज, क्या बताने के लिए, बॉडी पार्ट्स बताने के लिए, रिलेशनशिप्स बताने के लिए, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स या फीचर्स बताने के लिए यूज होता है, और बॉडी पार्ट्स बताने के लिए, रिलेशनशिप्स बताने के लिए, और ऐसी कोई चीज़ जो हमने रिसीव करी है किसी से लेकिन वो अब हमारी हो गई है, वो भी बताने के लिए हमने हैव का यूज़ करा। बीमारी बताने के लिए, डिजीजेस बताने के लिए भी हमने हैव का यूज़ करा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जहाँ पे हम अलग अलग सेंस में हैव का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हैव जो मीनिंग कन्वे करेगा वो ओनरशिप की ही मीनिंग कन्वे करेगा। अब एक छोटी सी चीज और बतानी है हैव और हैज के बारे में। आई, यू, वी, दे, अगर ये प्लूरल सब्जेक्ट्स हैं तो उनके साथ हम हैव यूज करेंगे, और अगर singular sorry I, you, we और दे, आई यू को तो एक्सेप्शनली ट्रीट किया जाता है प्लूरल कैटेगरी में, रीजन बीइंग बहुत बार बहुत सारी वीडियोस में डिस्कस कर कर चुके हैं। I become you and you become I. मैं आप पूछाती हूँ, आप मैं मैंने आपसे कुछ पूछा व्हाट आर यू डूइंग, तो आप मुझे यू करके आंसर नहीं करोगे, आप आंसर में I am doing X Y Z activity. और आप मुझसे पूछोगे ma'am what will you teach next या would you mind teaching on this topic, तो वुड यू माइंड, तो मैं ये नहीं बोलूंगी no you would not mind, मैं बोलूंगी आई, तो you become I, I become you. तो जो इंटरचेंज होता रहता है, और यू को हम सिंगुलर में भी कंसिडर करते हैं, प्लूरल में भी। तो मेजरली यू का यूज हम प्लूरल कैटेगरी में करते हैं। So I, you, we, they plural category में कंसिडर करे जाते हैं, और प्लूरल की चीजों के साथ हम हैव का यूज करते हैं प्रेजेंट टेंस में, प्रेजेंट टाइम में। ये चीज और ध्यान रखिए। नेक्स्ट, ही, शी, इट या किसी का नाम जब सिंगुलर सब्जेक्ट्स होंगे तो सिंगुलर के साथ हम हैव की जगह पर हैज का यूज करते हैं, वो भी प्रेजेंट पॉइंट ऑफ टाइम में। बस इतना सा ही डिफरेंस है हैव और हैज में। जहां जहां भी हमने हैव पढ़ा वो सारी जगह पर हम हैज का पुट कर सकते थे। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने ये चीज स्टार्टिंग से क्यों नहीं बताई। बहुत ही लॉजिकल आंसर है इसका। एक बच्चे को बचपन से सिखा दो, या उसको जब हम बिगिनिंग जो उसकी एज होती है, जो इनिशियल स्टेज होती है लर्निंग की, वहाँ पे हमें उनको बहुत सारी चीज़ें सिखानी होती है। So what personally I did with my kid, मैंने उसको सिखाया that this is your left hand for couple of days. मैंने उसको दो दिन तक ये सिखाया कि ये आपका लेफ्ट है, लेफ्ट है। The very third day I asked him which is your right, तो उसको थोड़ा अलग वर्ड लगा कि ये तो मामा ने बताया कि दिस इज लेफ्ट, तो कुछ राइट हैंड पूछा, ये दूसरा हाथ है, तो probably this must be. So I taught him this is your right hand, very correct. तो यही मैंने आप लोगों के साथ भी फंडा यूज करा है। मैं आपको पूरा हैव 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 पढ़ा दिया और लास्ट में बता दिया कि एक हैज भी होता है जो इस सेंस में यूज करा जाता है और वो सारी जगह पर करा जाता है जहां पे हमने हैव पढ़ा। तो he has a mobile, she has she has a headache, she has headache, और राधिका has singing skills, skills बताने के लिए, आर्ट बताने के लिए, कॉन्फिडेंस बताने के लिए, किसी के पास कुछ टाइम है तो I have five minutes, I have two hours, I don't have time, negative sense में हो जाएगा, वो मैं अभी अभी आपको बताने वाली हूँ। सो, ये सारी चीज़ों के साथ हमने हैव का यूज़ देखा। अब सिंगुलर सेंस में हम क्या हैव की जगह हैज़ यूज़ करेंगे, वो सारी चीज़ें जहाँ जहाँ हमने हैव पढ़ा था वो सारी जगह आप हैज़ का यूज़ करके देखिए और प्रैक्टिकली सेंटेंस को फॉर्म करना सीखिए। नाउ अब यहाँ पर क्या बताना है, अभी हमने ये पढ़ा था हैव के बारे में, और जो मैंने अभी एग्जाम्पल एक दो बार दिया था वीडियो में डोंट हैव वाला, डोंट हैव वाला, बिकॉज मेरे बहुत लंबे बाल नहीं थे तो मैंने आपको ऐसा बोला I don't have long hair, और मेरी बहुत ब्यूटीफुल आईज नहीं है तो मैंने बोला I don't have beautiful eyes. But यहाँ पे पढ़ना तो ज़रूर है ना कि डोंट हैव होता कहाँ पर है, किस सेंस में यूज़ किया जाता है। तो हमने हैव पढ़ लिया, आई हैव अ पेन, मेरे पास पेन है, आई हैव अ शर्ट, मेरे पास शर्ट है। अब कोई चीज़ अगर हमारे पास नहीं होती है, या आप ऐसे समझ लीजिए हैव का नेगेटिव सेंस अगर हमें कभी बनाना हो या हमें कोई ऐसी चीज़ के बारे में बताना हो जो हमारे पास जिसका पोजीशन नहीं है, हम उस चीज़ को ओन नहीं करते हैं, नहीं सेंस में या निगेटिव सेंस में जब हमें हैव को यूज करना हो तो हैव की जगह क्या हो जाता है, डोंट हैव। अभी डोंट हैव क्या होता है, डू नॉट हैव, कि कोई चीज मेरे पास नहीं है, मैं किसी चीज की ओनर नहीं हूं, तो I use don't have. I don't have swimming skills, I don't have particular thing, कोई चीज नहीं है मेरे पास, तो हम डू की हैव की जगह डोंट हैव का यूज करते हैं। I don't have a pen, I don't have a shirt. Simple आपको वही करना है जो अभी आपने सेंटेंस बनाया, आई हैव और ऑब्जेक्ट बताना है और नेगेटिव करने के लिए हैव से पहले डोंट लगा देना। दैट सिंपल इट इज। अब क्या आपको पता है इसको पूछेंगे कैसे, इंटरोगेटिव सेंटेंसेस में कैसे यूज करेंगे? तो अगर मुझसे, मुझे किसी से कुछ पूछना है, क्या आपके पास पेन है, मेरे पास तो कोई पेन नहीं है, क्या आपके पास पेन है क्या, और क्या आप मुझसे शेयर करोगे, तो क्या आपके पास पेन है, तो क्या यूज करेंगे, do you have a pen, you have a pen. हम ये बनाते हैं sentence, I have a pen, you have a pen. और इसको अगर क्वेश्चन बनाना है तो क्वेश्चन हम कहाँ से स्टार्ट कर देंगे, हम क्वेश्चन, अ, सेंटेंस के पहले डू लगा देंगे और एंड में क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। तो ये चीजें ऐड कर देंगे सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट में, तो हमारा बन जाएगा इंटरोगेटिव सेंटेंस, जहां पे पूछा जाएगा कि क्या किसी सब्जेक्ट के पास कोई चीज है मौजूद या वो चीज मौजूद नहीं है। ये पता करने के लिए हम इंटरोगेटिव सेंस में यूज करते हैं हैव को। I hope it's quite clear. इसको प्रैक्टिस जितना ज्यादा करोगे उतना ज्यादा आपको समझ में आएगा। Without practice you can not do anything. With practice I bet on you, you can even move the mountains.
But please practice. Now the auxiliary have is used in the formation of the past perfect tense. एक और बहुत ही कॉमन यूज होता है हैव का, जो कहाँ पर यूज़ किया जाता है, जब हमने tenses पढ़े थे, और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है या आपसे वो चीज़ें मिस हो गई, so I would immediately request you, यहाँ पे पॉज कर दीजिए, विंडो को मिनिमाइज कर दो और आप present perfect टेंस या past perfect टेंस डाल के देखिए तो आपको पता चलेगा कि हैज़ और हैव का यूज़ हमने परफेक्ट tenses बताने के लिए भी सीखा था और उसी को हम आज यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो हैव का यूज़ एक और होता है द ऑक्सिलियरी हैव। अब यहाँ पर हैव कौन है, मेन वर्ब नहीं है, यहाँ पर have as an auxiliary verb, helping verb या सपोर्टिंग वर्ब के जैसे यूज किया गया है in the formation of the past perfect tense. क्या सिर्फ पास्ट में होता है? नहीं, प्रेजेंट में भी हो सकता है ये बिल्कुल। तो present perfect टेंस बताने के लिए या past perfect टेंस बताने के लिए या फ्यूचर परफेक्ट टेंस बताने के लिए भी हम हैव का यूज करेंगे। अब यहाँ पे, अ, हैव प्रेजेंट टेंस में यूज, present perfect टेंस में हैव होगा या हैज होगा, past perfect टेंस में हैड हो जाएगा, फ्यूचर परफेक्ट टेंस में विल हैव हो जाएगा। अब ही हैज वर्कड, वो काम, अब यहाँ पे हैज भी क्लियर हो गया। <clears throat> सब्जेक्ट क्या है? सिंगुलर, ही शी इट या किसी का नाम, तो सब्जेक्ट है सिंगुलर, सिंगुलर के साथ हैव की जगह हैज आएगा। He has worked, he has been working, वो काम करता आ रहा है, मतलब कहीं से चल चल के नहीं आ रहा, कोई एक्शन एक बीते हुए समय से होता आ रहा है, कंप्लीट नहीं हुआ और अभी भी हो ही रहा है। ही हैज बीन वर्किंग, और अगर मैं इसके साथ सिंस या फॉर लगा दूंगी तो ये कंप्लीट सेंटेंस बन जाएगा जो grammar में हमने पढ़ा था tenses की कैटेगरी में। Have is used with the infinitive to indicate obligation. Example, ये क्या बोल रहा है पहले ये तो समझे एग्जाम्पल पे जाने से पहले। हैव का यूज किया जाता है इनफाइनाइटिव्स के साथ। अभी अभी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने इनफाइनाइटिव्स के बारे में बताया था, बट फिर से ब्रश अप कर देती हूँ। इनफाइनाइटिव्स क्या होते हैं? टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ओरिजिनल फॉर्म और रूट फॉर्म। जहाँ पे टू के साथ वर्ब की ओरिजिनल फॉर्म या रूट फॉर्म का यूज किया जाता है उसको हम इनफाइनाइटिव बोलते हैं। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, हैव का यूज किया जाता है इनफाइनाइटिव के साथ, क्या बताने के लिए? ऑब्लिगेशंस बताने के लिए, हम किसी चीज के लिए कृतज्ञ हैं, ऑब्लाइज्ड है ये बताने के लिए। I have to be there by five o'clock, so I have, I have, मेरे पास कोई चीज़ है क्या? नहीं, यहाँ पे ओनरशिप नहीं बता रहा, यहाँ पे क्या बता रहा है? I have to be there, मुझे वहां पर होना पड़ेगा पाँच बजे तक। It is my humble duty to be present there.
बाय फाइव ओ क्लॉक, पाँच बजे तक मुझे वहाँ पर होना पड़ेगा। अब यहाँ पे हमने दो चीज़ें और समझी कि हैव जो वर्ब है वो पोजेशन बताने के साथ साथ और क्या चीज़ें बताता है। एज अ जब वो मेन वर्ब नहीं होगा, ऑक्सिलियरी सपोर्टिंग या हेल्पिंग वर्ब होगा, तो वहाँ पर वो present tense, present perfect tense, past perfect tense या फ्यूचर परफेक्ट टेंस में यूज़ किया जाएगा अलग अलग फॉर्म में। अलग फॉर्म क्यों बोला, हैव की जगह वहाँ पे हैड हो जाएगा पास्ट में और फ्यूचर में विल हैव हो जाएगा। इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि हैव का यूज़ करते हैं किसके साथ, इनफाइनाइटिव के साथ, क्या बताने के लिए, ऑब्लिगेशंस बताने के लिए, ड्यूटीज बताने के लिए, रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज बताने के लिए। तो ये कुछ और दो इंपॉर्टेंट यूजेस थे जो आपको पता होने चाहिए about have. Now, when so used, have is either anomalous, that is used without do, does, did in the negatives and questions, or non-anomalous, that is used with do, does, did. हम यहाँ पर क्या बोला, अगर हम इसको ऐसी सेंस में यूज करते हैं हैव को, तो इसको हम क्या बोलते हैं, एनोमलस, जिसको हम स्पेशल ट्रीटमेंट देते हैं, स्पेशल वर्ब्स भी बोल सकते हो। तो ये यहाँ पर स्पेशल होते हैं। क्यों स्पेशल होते हैं? बिकॉज ये यहाँ पर used without do, does, did, ये हैव के साथ यहाँ पर do, did, does ये सब कुछ नहीं आता है। और नॉन एनोमलस हो सकता है, that is used with do, does, did. हमने क्वेश्चन फॉर्म में देखा था, हमने डू का यूज करा है। So when so used, have is either, या तो हैव एक नॉर्मल होगा, स्पेशल uh, वर्ब के जैसे कंसिडर करा जाएगा, या फिर एक रेगुलर वर्ब के जैसे कंसिडर किया जाएगा। The anomalous form is preferred when the reference is to particular occasion. The non-anomalous form is often used with reference to habitual और परमानेंट स्टेट. अब ये चीज़ इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखनी है कि हैव में हम डिफरेंस कब करेंगे कि हैव का ये ट्रीटमेंट करना है या फिर हैव के साथ ये ट्रीटमेंट हो रहा है। और अगर हैव के साथ यूज नहीं किया जा रहा है do, does, did, negative, interrogative, affirmative किसी भी सेंस में, तो हम हैव को as a special verb consider करेंगे। और उस केस में हम क्या समझेंगे कि क्या बता रहा है, the anomalous form is preferred when the reference is, is to a particular occasion. तो हम वहाँ पे एक पर्टिकुलर ओकेशन से रेफर करेंगे, तो हम उस, उस सेंस में एनोमलस कंसिडर करेंगे। और जब नॉन एनोमलस कंसिडर करेंगे तो वहाँ पे रेफरेंस क्या होगी, हैबिचुअल एक्टिविटी बताने के लिए, कोई परमानेंट स्टेट की चीज बताने के लिए, तब हम वहाँ पे डू, डज, डिड ये फॉर्म्स के साथ हैव का यूज करेंगे। एग्जाम्पल से जस्टिफाई करते हैं। Have you to get up early tomorrow morning? क्या आपको कल जल्दी उठना पड़ेगा? Have you to get up early, have you to get up early tomorrow morning? क्या कल सुबह आपको जल्दी उठना है? कल पर्टिकुलर ओकेजन, सिर्फ कल के लिए पूछ रही हूँ, रोज नहीं उठना पड़ता है। कल आपको क्या जल्दी उठना है? आपने जैसा बोला कि आपका एट बजे से स्केड्यूल है, तो कल क्या आपको जल्दी उठना पड़ेगा क्या? सो पर्टिकुलर ओकेजन का पता चला। Do you have to get up early? क्या आपको रोज जल्दी उठना पड़ता है? Do you have to get up early? तो मैंने टुमारो नहीं करा, टुडे नहीं बोला, डे आफ्टर टुमारो नहीं बोला, ऑन पर्टिकुलर डे नहीं बोला, पर्टिकुलर डेट नहीं बताई यहाँ पे।
क्या आपको रोज़ ऐसा करना पड़ता है? तो रूटीन एक्टिविटीज़ बताने के लिए, हैबिचुअल चीज़ें बताने के लिए, परमानेंट चीज़ें बताने के लिए हमने क्या यूज़ करा? Do, does, did in forms का यूज़ करा, जिससे हमें क्या पता चला? नॉन एनोमलस नेचर का पता चला, <clears throat> मतलब रेगुलर ट्रीटमेंट का पता चला। So this is what the difference जो आपको समझ में आना चाहिए। नेगेटिव में भी सेंस में समझ लेते हैं। I haven't to go to school today, ये कौन सा फॉर्म था? एनामलस हो गया, पर्टिकुलर ओकेशन बता रहा है आज मुझे, मुझे जाना होता है बट आज मुझे नहीं जाना है। I don't have to go to school on Sunday, मुझे संडे को स्कूल नहीं जाना है। आई हैवंट टू गो, अब इसमें haven't to go to school ये इनफाइनाइट फॉर्म के साथ आया जो हमें पर्टिकुलर ओकेशन के बारे में बता रहा है, बट इसमें यहाँ पे डू नॉट डू आ गया, do not have to go to school on Sunday. मुझे हर परमानेंट एक्टिविटी है, रूटीन है, हैबिट है, हर संडे को स्कूल नहीं जाना होता है, फिक्स्ड चीज़ है ये। तो यहाँ पर हमने इसको क्या ट्रीट करा? नॉन एनामलस कंसिडर करा, और उसके साथ हमने क्या पहचान देखी? डू, डज या डिड का यूज हुआ, चाहे अफर्मेटिव हो, नेगेटिव हो या इंट्रोगेटिव सेंस में यूज हो। और इसके साथ हमने क्या इससे सेंस ली कि किस सेंस में यूज किया गया, हैबिचुअल चीज़ बताने के लिए, परमानेंट स्टेट की चीज़ बताने के लिए। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट था जो हैव का पता होना चाहिए। अगर जब हम ऐसे सेंटेंसेस बनाते हैं उनको ग्रामेटिकली सही समझने के लिए, सही मीनिंग कन्वे करने के लिए आपको ये छोटी-छोटी चीज़ें पता होना बहुत ज़रूरी है about the word have. And with these words we are done with the topic have. I hope you really got to learn a lot. और अगर ऐसे ही बहुत सारे अलग-अलग सब्जेक्ट्स के बारे में अलग-अलग क्लास से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए, so please don't forget to visit our official channel, that is W W W dot S T E P U P A C A D E M I dot I N D dot in. इस पर विजिट करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को प्रमोट करें। अब here we go with the end, और हम दोनों, मैं और हमारी Step Up Academy का ब्यूटीफुल सा वाइट पैंडा जो हमारा मैस्कॉट है, हम लोग आपको थैंक्स बोलने के लिए आए हैं। और जितना हो सके हमारी वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो। Thank you very much once again.